हेलो मेरे प्यारे गार्डन लवर, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज मैं बहुत दिनों बाद एक वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। मैंने जुलाई में बहुत सारे कटिंग लगाए थे, पर मैं किसी कारणवश इसकी वीडियो नहीं बना पाई थी। और ये अक्टूबर में मैंने ये कटिंग लगाया है, जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगा और आपको हेल्पफुल लगेगा। तो ये गुड़हल की ही कटिंग है और ये हाइब्रिड किस्म का है, जो बहुत ही बड़े बड़े से पिंक कलर के डार्क पिंक में ये फ्लावर खिलते हैं और सेटेड में होते हैं। बहुत ही प्यारा था और इसकी कटिंग मुझे सड़क पे पड़ी मिली थी। बहुत ढेर सारी कटिंग रोड साइड पे पड़ा हुआ था, कटा हुआ। ये हम लोग सुबह मॉर्निंग वॉक पे मैं अपने फ्रेंड के साथ जा रही थी तो बहुत सारे कटिंग्स पड़े थे, गुलाब के भी थे, इसके भी थे। तो मैंने गुड़हल और गुलाब दोनों की कटिंग लेकर आए थे, पानी में रख दिया था। गुलाब में तो अभी कोई भी रूट्स नहीं आया, पर इसमें गुड़हल में आ गए, जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। और मैंने इसमें एक चीज़ एक्सपीरियंस किया है कि जो मोटे वाली कटिंग थे उसमें रूट्स बहुत जल्दी आ गए हैं, जो पतले वाले हैं उसमें बहुत ही अभी कम रूट्स आए हैं। तो आप जब भी कटिंग लगाएं थोड़ा मोटा लगाएंगे तो बहुत ही जल्दी आ जाता है। तो देखिए ये दोनों आपके साथ मैं दिखाई रही हूँ। ये तीन में जो कटिंग नहीं आए, रूट्स बहुत कम आए हैं जो पतले वाले कटिंग से, बाकी वो दोनों मोटे थे तो उसमें जल्दी इतनी अच्छे से रूट्स आ गए हैं। और जो सारी कटिंग वहाँ सड़क पे पड़ी हुई थी सभी की पत्तियाँ सूखी हुई थी, काफ़ी शायद तीन चार दिन पहले से कटिंग की गई होगी, पर उसमें जो कली लगे रहे होंगे ना उसमें फूल खिल गए थे। तो फूल से मुझे पता लग गया कि हाँ ये कौन सा गुड़हल है और ये बहुत ही प्यारा लग रहा था, जो मेरे पास था भी नहीं, तो मैं और मेरी फ्रेंड दोनों लेकर आए थे। तो इसे मैंने पानी में रख दिया था, पानी में मैंने आर ओ वाटर में रखा था। हर दो दिन में मैं इसके पानी को चेंज कर दी थी, थी। मैंने एक ग्लास के बॉटल में रखा था। और देखिए इसमें नई नई पत्तियां भी आ गई हैं और रूट्स भी आ गए। जब मैंने रखा था तो उसमें सारी पत्तियों को मैंने कट कर दिया था। तो देखिए इसकी रूट्स कितनी अच्छे से स्टार्ट हुई है और बहुत ही अच्छे से इसकी ग्रोथ हो रही है। और सबसे अच्छी बात बताऊँ, मैं जब भी मैंने गुड़हल लगाया है थोड़ा सा इसकी कटिंग मुझे टाइम काफ़ी टाइम लग जाता था, पर ये तीन अक्टूबर को मैंने लगाया था, नवरात्रि का पहला दिन था, हम लोग मॉर्निंग वॉक पे गए थे उस टाइम मुझे मिला था। आज नौ चौदह अक्टूबर है, नवरात्रि दशहरा सब ख़त्म हो गया है, पर ये इतनी जल्दी से इसकी कटिंग भी आ गई। अब मैं इसे शिफ्ट कर रही हूँ और आशा करती हूँ कि ये अक्टूबर में भी ये कटिंग लग जाएगी अच्छे से, क्योंकि रूट्स भी आ गए हैं और अभी इस समय धूप भी अच्छे पड़ रहे हैं हमारे यहाँ, तो मुझे लग रहा है कि कटिंग अच्छे से सर्वाइव कर जाएगा। तो मैंने एक कोल्ड ड्रिंक का बोतल लिया, उसमें नॉर्मल गार्डन सॉइल जो रखा हुआ था पहले से ही सूखा हुआ, उसको मैं इसमें फिल कर दूँगी और थोड़ा सा इसमें गोबर खाद मिला हुआ, और मैं ज़्यादा कुछ नहीं मिलाऊँगी। जब ये कटिंग अच्छे से लग जाएगा फिर बाद में मैं इसे बड़े पॉट में शिफ्ट करूँगी। जब भी आप कटिंग लगाओ, रूट्स निकलने के बाद आप इसे छोटे पॉट में ही लगाओ। छोटे पॉट में अच्छे से जब लग जाए तो आप उसे बड़े पॉट में शिफ्ट कर देना।
और ये बहुत ही अच्छे से लग जाता है। मैंने जुलाई में भी गुड़हल के लगाए थे तो वो भी लग गया था, वो पतली कटिंग थी और उसमें भी अभी फूल आने लगा था। इसके पहले मैंने शेयर किया था जब फूल आया था। लगाते समय तो मैं वीडियो बना नहीं पाई थी, मैंने बहुत सारे कटिंग लगाए थे जुलाई में, किसी कारणवश में मैं बहुत दिनों से वीडियो में बना नहीं पा रही थी। तो आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर हेल्पफुल लगेगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। ऐसे नए नए एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। अब जो पीछे कुछ आपके ये पर्पल्स वाले दिख रहे हैं और तो ये सब अगर आप मिट्टी में नहीं लगता है या वैसे भी आप इंडोर में आप इसे लगा सकते हैं, पानी में भी लगा सकते हैं। देखिए बोतल में मैंने पानी में भी लगा के रखे हैं, तो ऐसे आप अपने घर की सुंदरता को बढ़ा सकते हैं। अगर आपके पास कोई गमले नहीं हैं तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप कोल्ड ड्रिंक्स की बोतल, ऑयल की बोतल आप किसी में भी लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने तो ये सब बोतल में लगा लगा के प्लांट रखे हुए हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख भी पा रहे हैं। इस तरह से आप अपने गार्डन को हरा भरा सुंदर बना सकते हैं। और ये दोनों कटिंग मैंने लगा दिए, लगा के अब मैं इसमें पानी अच्छे से फिल कर दूँगी। फिल करने की मैं ऐसी जगह रखूँगी सेमी शेडी एरिया में जहाँ ज़्यादा धूप ना पड़ता हो, और चार पाँच दिन तक वहीं रहने दूँगी। जब इसमें नई पत्ती और स्टार्ट होगी तब मैं इसे धूप में शिफ्ट करूँगी। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। Happy gardening.